नमस्कार, खबर 24 एक्स्प्रिस देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ अनुश्का जानकारी के अनुसार हर्दी थाना इलाके के ग्राम पंचाथ पडोलिया के गेधर पुर्बा निवासी अफसाना सुमवार के दात मां के साथ सो रही थी वन विभाग ने चार भेडियों को पकड़ लिया है लेकिन अब भी दो भेडियों ने आतंक मचा रखा है बहराईच, कतरनिया, खाथ, वाइल लाइफ, श्रावस्ती, गोंडा और बाराबाकी के लगभग 25 स्टी में लगी हुई है अब इन आदम खुरों ने अपना दायरा जिले के अनिक शेत्रों तक बढ़ा लिया है बहराईच, के दिएफो इन भेडियों की संख्या कुल 6 बता रहे हैं अब तक 4 भेडियों को पकड़ा जा चुका है और प्रिशासन अब दो और भेडियों की तलाश में है हाला कि प्रभावत अलाकों के ग्रामेंड इनकी संख्या दो दर्जन बता रहे हैं बेडियों के आतन की शुरुआत और आ ही गाउं से हुई थी यहाँ बेडियों ने पहला अटैक 7-7 साल के दो बच्चों पर किया था फिरोज नाम के बच्चे पर करीब तेर्ड महिने पहले भेडियों के जुनने हामला किया था बच्चा अपनी माह के साथ सोया था तभी रात करीब 12 बजे भेडिया घर के बरामदे में गुसा और बच्चे की गर्दन दबोश कर भाग गया इस दुरान उसकी माँ बच्चे को बचाने की कुशिश करती रही बेडिया बच्चे को करीब 200 मीटर दूर तक खेट में घसीट कर ले गया चब माने शोर मचाया तो गाउं के लोग जुटे फिर बेडिया बच्चे को गाउं के पास खेट में छोड़ कर भाग गया लहु लुहान बच्चे को परिवार और गाउं के लोग अस्पताल ले गए जहां 13 दिन तक इलाज के बाद बच्चे की जान बची उसके चहरे गर्दन, सिर, कान, पीठ और छाती पर नशान है